सीखिए कोछ आफिसर्ज आकिर से आप इसे सिर्फ वही एक आफिसर है जो अपनी ट्रेनिंग को लेकर इतने समर्पित है इसे कहते हैं जोश जुनून, पागलपन सफलता का पागलपन इनके दिमाग पर इतना चड़ गया है कि उस आग में ये अपने किसी पी साथी को बिना सोचे समझे चोकने को तयास के गए आफिसर्ज, ये हैं आपके वो होनहार साथी जुन्होंने आफिसर रोमा के कमपस पर मागनिट लगा कर उसे खराब किया नहीं सर, इस गलत है सर मैंने तो नहीं किया है आफिसर्ज, आखिड, होसला सच्चाई से आता है और आपके अंदर सच्चाई नहीं है वरना इस वक्त भी अपने गुनाह को कुबूल करने का होसला आपके अंदर नहीं होगा और इसलिए आफिसर्ज संधिया सब के सामने ये बताएंगी कि आफिसर्ज जाकिड ने अपनी जीत के लिए आफिसर्रोमा के कमपस को किस तरह से खराब दिया आफिसर्ज संधिया सर बताइए सब को कि आफिसर्ज जाकिर ने इस गिरी हुई हरकत को अंजाम के से दिया ये सर अजाम के से दिया सर मैंने मैंने कुछ नहीं किया सर सर अफिसर्ज जाकिर ने कमपस को खराब करने के लिए मैंने इस्तमाल किया था और वो मैंने अफिसर्ज जाकिर ने फस्टेट बॉक्स निकाला था अच्छा तभी फस्टेट बॉक्स सही से बंद नी हो रहा था मसरton को मतलब क्या था तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? ना सन्थेख ये जो Grade बॉक्स है उसके धकिन से मैगने कोई में निकाल सकता है इतनी ट्रेनिंग तो हम्सबने लिए है इसकोपता तुम ने किया होगा है यही पता लगाने के लिए आज मैंने ये टास्क रखा था क्योंकि इस फर्स्टेट बॉक्स के उपर जो मैगनिट लगा था उसे निकालने के लिए एक स्विस नाइफ की ज़रूरत पढ़ती है और स्विस नाइफ इस पूरी टीम में आपके इलावा तो किसी के पास थी ही नहीं और सुबूर चाहिए आपको और से स्विस नाइफ को देखिए इस पर आपको हरा निशान दिख रहा है ये हरा रंग उस फर्स्टेट बॉक्स का है जिसके धक्कन के उपर से आपने मैगनेट को उखाडा था अभी आप उचसे बहस करना चाहते अगर आपको और सुबूत चाहिए तो सुने उस मैगनेट को उखारते वक्त आपके हाथ पे वो कट्स जोएं ध्यान से देखिए उने देख रहे हैं आप और आपकी कमीस पर वो खून के निशान है कुछ है आपके पस इसके बारे में कहने को अफसर राहूर शौड़ छोड़िएप चोड़ियं राउन छोड़ दो इसे राउन चैन्स हो जो डिया अफसर राहूर इक आई पीस आफसर इस तरह से अपना आपा नहीं को सकता है आप ये नहीं कर सकते अब ही तो तुझे छोड़ना पड़ रहा है जाकिर लेकिन तुझे अपने किये की सजा तुमें दे कर रहा हूँगा माफ कर दीजे चीफ मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आई पेस वालों की लक्षमन रेखा तोड़ने की कोशिस नहीं हमारे काम में नतीजा चाहिए और तुम्हारी काविलियत देखने के बाद ही हमने तुझे काम पे रखा और ये हमारी सायद बहुत बड़ी घलती थी हमारे काम में नाकाविलियत की कोई गुंजाईशी नहीं चीफ बज़े एक माक और थे बज़े एक माक और मैं आपको बरुसा दिला दो बरुसी का वक्त गया अब फैसली का वक्त है है क्या बोलता है तुम लोग चीफ जो महीनों कुछ नहीं कर पाया वो आप क्या करेगा मार दो चीफ और छोड़ दिया तो क्या पता कहीं जाके मुझ खोल दे मनोर्मा क्या किया जाए तुम्हारे भाई के साथ जिसे अपना काम ना आता हो उसके साथ भी भाई करना चाहिए जो औरो के साथ होता है खदम कर दो अई मरे अपना सुना तुम्हारी सगी बहन तक को तुम पर भरुसा नहीं यह है वो जुनोन जिसकी तमी तुझ में है जलो मार तो तुम्हे मैं बाद में भी दूँ चल तुझे दिया एक मौका तुम्हे यह थावित करना है कि तुम जिन्दा रहने लाइक हो कि लाहे जाकर मेरे तुम्हे बहुती काबिल आफिसा संजा था तुम्हारी महनत और लगन को देखकर हमें प्रेड़ना मिलती थी लेकिन आज तुमने अपने आपको इतना नीचे गिरानी है कि मुझे दुख तो हो ही रहे बलकि शर्मिंदगी भी हो रही है कि कभी मैंने तुम्हे इतना सम्मान दिया तुमने मेरे साथ यह किया अफिसे जाकर आज तक जितने टास्क हुए उसमें आपने अपनी काबलियत दिखाई और मैं बहुत खुश थी क्योंकि मैं ऐसी काबलियत अपने बेस्ट आफिसर से एक्सपेक्ट करती हूँ लेकिन अफसुस आज आपने जो हरकत की है उससे आपने अपने पिछले यारा महीनों की पूरी महनत पर पानी भीट दिया कुछ तिनों बाद आप इस अकाड़मी से ग्राजिवेट करके एक आई पिएस आफिसर बनने चा रहे हैं लेकिन अफसुस मैं आपके जैसे इनसान को उस वर्दी में नहीं दो सकते हूए इसलिए बेहतर होगा कि आप अपने कदम यहां से लौट आले जमाब कर दीजे मैं मानता हूँ कि मेरी गल्ती है तर खुदा के लिए इतनी बड़ी सजा मुझे मत दीजे मैं मानता हूँ कि मेरी मेरी गल्ती है और मेरी इस एक गल्ती केरे मेरी पुरे करियर को दाव पर मत लगाई मैं आप से परुमा तुम से और आप सबसे माफी मांगता हूँ मुझे माफ करतीचे परसाँ सर अजे कोई भी सजा देदीचे मुझे मुझे मंजूर हसाँ आफिसर जाकिर, मैं अपने आफिसर्स को मेंटली और फिजिकली ट्रेन कर सकती हूँ लेकिन उन्हें इमानदारी और सच्चाई में सिखा सकी क्योंकि ये या तो इनसान में होती है या नहीं होती आज आपने मुझे अपनी इस हरकत से बहुत माइनूस किया है और इस हरकत के बात मेरे मन में आपके प्रती कोई सहनुख होती नहीं क्योंकि मेरी नजर में एक बेइमान अफिसर्स इस वर्दी के लाइक नहीं है सर, इन्हें गल्ती सरूर किया है बेइमान नहीं हूँ है सर, यह मेरी पहली और आखरी गल्ती है सर सर मुझसे ज़्यादा मेरा परिवार तूट जाएगा सर इस तशा से उनका सपना है मुझे आईपेस यूनिफॉर्म में देखना है सर अगर अगर मेरी इस अरकरते बर में पता चल गया तो तो तूट जाएंगे सर एक मौका सर एक सर एक अखरी एक मौका दे दीची प्लीज मेरे ट्रैक रेकरड के बारे में आप से बैतर और कोई नही जानता है सर आप जैसे आईपेस ओफिसर की नजरों में उमीदों पर खरा उतरने के लिए मेरे सच में एक इमानदार कोशिश करने की कोशिश की थी मेंटर प्लेशर में में इल्दी कर लिए सर प्लीज मेरी ग्यारा मेहने की मेहनत पर पानी मत फेरे मेरा सबना मुझ से मत चीने प्लीज एक मौका मैं आप सब को निराश्च नहीं करूँगा इस नहीं सर साकर जैसे अपसर को माफ करना हम सब की इमानदारी पर तमाचा मारना होगा रहूल इमानदारी या बैमानी एक आदत की तरह होती जिसकी एक बर लख लग जाए वो छूटती नहीं जाए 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 सर जाए जाए सर अफिटर जाखिर ने बहुत बड़ी गल्ती की लेकिन गल्ती का हैसास गल्ती करने के बाद ही होता है ग्राए बरहे अफिसर जाखिर अपनी इस हरकत को गल्ती मानते भी है फम इसे ऐसा कोई नहीं है जिसने कभी कोई गल्ती नहीं की है संद्या राहुल, गल्ती करने के बाद, अगर कोई अपनी गल्ती को सबक बनाना चाहे तो, उसे एक मौक़ा मिलना चाहे। यह आप क्या रही है, ओफिसर संदिय। जी सर, अगर ओफिसर जाखिर की यह गल्ती नजर अंदास कर दी जाती है तो, अफिसर आखिर बहुती बहती बहती ही इन कैड़िट है। सब की तरह यह भी अपने घर से एक आईपियोस आफिसर बनने का सपना लेकर इस ट्रेनिंग में आये। इसलिए ऐसे ओनार कैड़िट को एक मौका मिलना चाहे है, सार। मैं जानता हूं संधिया की तुम ऐसा करके सब की नजर में महान बनना चाहती हूँ। आज हालात मेरे खिलाफ हैं। उसका तुम परपूर फाइदा उठा रही हो। आफिसर संधिया, एक बार को अगर मैं इनकी गलती को माफ कर भी दू। इनकी गलती को नजर अंदास तुम्हें बिलकुल नहीं कर सकती। और सजा तो इन्हें जरूर मिलेगी। क्योंकि इस एकड़मी के रूल्स और रेगुलेशन्स किसी के लिए भी कभी भी नहीं बतवते हैं। समझे आप। सजा तो आपको मिलेगी, आफिसर्स आधिर। क्या आप तयार हैं। क्या बाद कर रहा है आनुछ। सर को प्रॉब्लम क्या है मेरे से यार। है? मेरी छुट्टी की अप्रिकेशन ऐसे कैसे रिजएक कर सकते हैं वो? अरवार का नाटा को किया उनका। मोहित, प्रीद, शांत हो जाओ देख, जहां मेरी इतनी भी इज़त निया की ज़रुवत पढ़ने में मुझे छुट्टी मिल सके मुझे किसी चीज की चंता नहीं है, अच्छा खासा अनुबफ है मेरे पास, जहां चाहूं नौकरी कर सकता हूं मैं मैं काम करता हूं अभी अपना रेजिगनेशन लटर राइप करता हूं और मैनेजर को मेल कर देता हूं मोहित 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 इतनी से बात पर तुम इतना बड़ा पैसला कर रहे हो, अब अगर ऑफेसर चुटी नहीं मिल रहे है मोहित तो तुम नौकरी छोड़ दोगे क्या मोहित, प्लीज तुम मेरे चिंता मत करो मैं अपनी असिस्टन के साथ जाकर यह ओडर कंप्लीट करूँगी पर मोहित, प्लीज तुम्हे नौकरी छोड़ने वाली बात मत करो नहीं, मैंने फैसला कर लिए नहीं करनी मुझे छोटी-बूटी नौकरी और 10,000 उबे के लिए पूरा महिना गदा मज़ूरी करने से अच्छा है मैं अपने पारलर पे मैनाथ करूँगा मैं पारलर का काम संभालूँगा भार का क्लाइन से मैं डील करूँगा तुम बस काम करना देखो हम मिलबाट के काम करेंगे तो पारलर की बहुत तरक्की होगी मोहित मुझे तुमारे काबिलेत पर कोई शक नहीं है पर मोहित मैं नहीं चाहती कि तुम आज गुस्से में कोई भी ऐसा फैसला कर जाओ जिसे हमें आगे जाकर पच्टाना पड़े मोहित मुझे ठीक नहीं लग रहा एमली नहीं, मैंने फैसला ले लिए और बहुत सोच समझ के फैसला लिया अच्छे खासे चल रहे है पारलर का महलेक हूँ मैं वहला बैंक की एक दो टकी की नौकरी क्यों करूंगा मैं एमली पिसनस और नौकरी में बहुत फरक होता तेखो आज कैसे हमें 25,000 का काम आप है इसी महिने में दो-चार काम और आ गये तो और क्या चीए हमें आज हनुमान गली में अमरी एक दुकान है आज हमारी एक दुकान है आज हम बड़ा फैसला करने से पहले तुम्हें एक भाब और बाबसा और बड़े जेजी से सलाम अश्वार करनी चाहिए चाहिए तो तुम मुझे बताओगी तुम्हें क्या गलत लगता है क्या सही लगता है यह मत खुलो कि तुम से पहले से जॉब कर रहा हूँ मैं और रही बात बाको से बात करने की तो बात कर लूँगा मौका देख के मैं तुम्हें एक पातियास रखना अगर घर पे इस पारे में किसी को पता चला तो देख लेना सजा तो आपको मिलेगी ऑफिसर जाकिर क्या आप तयान हैं? आफिसर जाकिर आपकी सजा ये है कि आप उस आफिसर को जिसे आप हमेशा हराना चाहते थे और शायद जिससे सबसे जादा आपको डर लगता है उस आफिसर को ट्रेन करेंगे जो अब आपको हर तास में कड़ी तक करते रहे उसकी जीत के सिम्मेदार अब आप होंगे आफिसर संधिया गन फाइरिंग में सबसे ज़दा वीख है आपकी सजा ये है कि आप उन्हें गन फाइरिंग में ट्रेन करेंगे और उनका निशाना दस में से दस लगना चाहिए यानि कि अगर आप इसको करने में सक्सेस्फुल हो गए तब आप इस अकैडमी में रह सकते हैं और अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप खुद बखुद इस अकैडमी से बाहर चले जाएंगे आपका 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 पूरा करियर टिकाओ और मुझे जवाब चाहिए पताएई आपका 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 या जवाब का c तरेनिंग तूंगा अज की मीटिंग यही पर डिस्मिस होती है आज गांपर पहरा देंगे ऑफिसर संध्या और ऑफिसर दाका अमा क्लिया यह सब्सक्राइब हो तिया और बाती हम आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्री स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को